मैं बच्चों को कहता हूँ कि आप केक मत काटो। क्यों नहीं काटो? तो बहुत साल पहले मैंने अखबार में एक आर्टिकल पढ़ा था कि भारत दुनिया का इकलौता ऐसा देश है जहाँ 500 से ज्यादा प्रकार की मिठाइयाँ बनती हैं। तो एक ऐसा देश जहाँ 500 से ज्यादा प्रकार की मिठाइयाँ बनती है, उस देश में जब कोई उत्सव होता है, हम नई गाड़ी खरीदते हैं, हमारे एंगेजमेंट हो रही है, सगाई हो रही है, शादी हो रही है, बच्चे का जन्मदिन है, तो हम केक लेके आ रहे हैं। और आप देखिए वेस्ट के पास मिठाई के नाम पे क्या है? केक है, पुडिंग है, पेस्ट्री है, 500 से ज्यादा प्रकार की मिठाइयां हैं हमारे पास। आप बाकी दिन खाइए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन उत्सव वाले दिन आप केक खरीद के ला रहे हैं, ये गुलाम मानसिकता है। फिर वो टोपू चंद की तरह ऊपर टोपा रख रहे हैं अपने ऊपर, फिर आप हैप्पी बर्थडे टू यू कर रहे हैं। हम सुगंधित फूलों की माला पहन सकते हैं, बढ़िया एक बढ़िया मोतीचूर का लड्डू खा सकते हैं। और हैप्पी बर्थडे टू यू की जगह अब और तच्चक्षुर्देव हितम पुरस्ता चुक्रम उच्चरत पश्येम शरदा शतम जीवेम शरदा शतम शृणुयाम शरदा शतम प्रप्रवाम शरदा शतम अदीना श्याम शरदा शतम भूयश्च शरदा शतात। ये मंत्र हम सबको याद होना चाहिए, वेद का मंत्र है। आप सौ साल देखें, पश्येम शरदा शतम जीवेम शरदा शतम शृणुयाम, सौ साल तक सुने, भूयश्च शरदा शतात, आप सौ साल तक रहें। ऐसे हमारे वेद में जबरदस्त मंत्र लिखे हैं और वहां हैप्पी बर्थडे टू यू की ताली ठोक रहे हैं। तो ये गुलाम मानसिकता है। जब अंग्रेज के बच्चे को हमने वो टोपा लगाते देखा, वो केक काटते देखा, मोमबत्ती बुझा के उसका धुआं सूंघते देखा, तो हम उससे ये सीख गए और ये पागलपन करने लगे। हमें शोभा नहीं देता। हमारी काटने की, बांटने की परंपरा नहीं है, सहेजने की परंपरा है। हमारी बुझाने की परंपरा नहीं है, हमारा घी का दिया जलाने की परंपरा है।